हेलो फ्रेंड्स चलिए आज सीखते हैं कुछ नया हम में से कई लोगों की ये कंप्लेन रहती है कि हमारी अंडर आम्स और नेक की स्किन बाकी की स्किन से ज़्यादा डार्क है इससे हम लोग स्लीवलेस और डिप नेक लाइन वाले कप्ले पहनने में कॉंशेस फिल करते हैं मुझे रिक्वेस्ट भी आई है कि मैं आपको अंडर आम्स और नेक को लाइट करने का कोई हेक बताऊं तो चलिए आज मैं आपको सिखाती हूँ कि डार्क नेक और अंडर आम्स से छुटकारा कैसे पाया जाएगा सबसे पहले अपने नेक और अंडर आम्स को अच्छे से क्लीन करें इसको क्लीन करने के लिए आपको चाहिए कच्छा दूद कच्छा दूद लेकर उसमें कॉटन को डिप करें और डार्क एरिया को अच्छे से क्लीन कर लें दूद स्कीन को डिप क्लीन करता है और पोर्स से गंदगी निकालता है अब आप नीबू और चीनी से नेक और अंडर आम्स को अच्छे से स्क्रब करें इसके लिए नीबू को कट कर लें और उसके तुकडे पे थोड़ा थोड़ा चीनी डाल कर डार्क एरिया पर अच्छे से रब करें नीबू और चीनी स्किन को एक्स्फूलियेट करते हैं जिससे डेट स्किन निकल जाती है अगर अंडर आम्स में कोई कट या रैश हो तो आप नीबू की जगए कॉफी का यूज कीजिए पांच मिनट तक सर्कुलर मोशन में अच्छे से स्क्रब करें गरम पानी में चुटके भर नमक डालें इस पानी में सॉफ्ट टॉवल भीग आपकर अंडर आम्स और नेक को अच्छे से क्लीन कर लें अंडर आम्स में कोई कट या दाना हो तो गरम पानी में नमक नहीं डालिए इस स्टेब के लिए आपको चाहिए कोलगेट और एलोवेरा जेल आप कोलगेट ही यूज करें, कोई और तुटपेश नहीं यूज कीजिए आधा चमच कोलगेट और आधा चमच एलोवेरा जेल लेकर दोनों को आपस में अच्छे से मिक्स करें इस पेक को डार्क अंडराम सो नेक पर ब्रश की मदद से अपलाई करें इसे 10 मिनट तक स्कीन पर लगा रहने दीजे तूद पेश्ट में माइल ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होती है जो स्कीन को लाइट करती है और एलो वेरा में नेचरल स्कीन लाइटनिंग प्रॉपर्टीज होती है इस पेक को आप अपने एलबो, नकल और एंकल एरिया पे भी अपलाई कर सकते हो अंडर राम से इतने ही क्लिन हमेशा रहे इसके लिए आप कोशिश करें कि ज़्यादा टाइट ट्लॉट्स न पहने हेर दिमोवल क्रीम का ओवर यूज ना करें पर्फियूम यूज ना करें उसकी जगे पे आप रोल ओन यूज कर सकते हो इसी तरह नेक को लाइट रखने के लिए आप खोशिश करें कि ज़्यादा हेवी जूडरी ना पहने आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले दस मिनट बाद आपका पेक सूप जाए तो आप इसे गुनगुने पानी से क्लीन कर लीजे आप पाएंगे आपकी स्किन लाइट और सॉफ्ट हो गई है